Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is hundred days of machine learning day twenty four, जिसमें हम देखेंगे function transformer. So function transformer क्या होते हैं और इनके जो टाइप्स है like log transformer, reciprocal transformer, square and square root transformer, और साथ ही साथ हम देखेंगे ट्वेंटी इंटरव्यू क्वेश्चंस। सो आप लोगों का काम ये है कि आप जुपिटर नोटबुक ओपन करें, आ, लेकिन अगर आप लोगों ने अभी तक इस hundred days of machine learning के प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो इसको एक्सेस करें और ये जितने भी वीडियोस हैं ये आप लोग देख सकते हो, ठीक है। इसमें हमने बहुत सारे टॉपिक्स कवर किए हुए हैं। So first let me show you that why we use functional transformer. Okay, just let me give me a second right here. Okay, functional transformation जो हम यहाँ पे यूज़ करते हैं जिसे आप function transformer कहते हैं, और इसके जितने भी टाइप्स है like log transformer, reciprocal, square and square root transformer, वो आप तब इस्तेमाल करते हैं जब आपका डेटा स्क्यूड हो, यानी नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ना हो, जिससे आपके मॉडल की परफॉर्मेंस ख़राब हो सकती है। अब जब भी आप किसी डेटा सेट के साथ काम करते हो, यानी आपको कोई प्रोजेक्ट दिया जाता है, तो वहाँ पे आपके जितने भी न्यूमेरिकल फीचर्स हैं, जितने भी न्यूमेरिकल फीचर्स हैं उनका आपने नॉर उन डिस्ट्रीब्यूशन चेक करना होगा। अब सबसे पहले चीज़ जो ज़रूरी है वो ये है कि आपको आइडिया होना चाहिए कि डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह दिखाई देता है और आप इसको किस तरह मालूम करते हो। तो उसके लिए आपको इस प्लॉट पे ध्यान देना होगा। यहाँ पे अगर आप देखें, if you focus on this plot, this is distribution plot. S N S library के अंदर आपको मिल जाएगा, जिसे आप K D A K D E B कहते हैं, यानी प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन भी आप कहते हो इसको। So this is normally distribution data, ठीक है, ये एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा है। अब ये सेम डेटा आप देख सकते हो, एक और लाइब्रेरी है Python में स्टैट्स, इसके अंदर आपको एक प्लॉट मिल जाएगा प्रोबेबिलिटी प्लॉट, जिसको जिसको आप क्यू क्यू प्लॉट कहते हो, ठीक है। तो जो भी आपका ये पैंतालीस डिग्री पे लाइन है, अगर आपका डेटा पॉइंट्स इसके साथ चिपक करके आ रहे हैं, यानी बिल्कुल इसके साथ अटैच होके जा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आपका डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। अगर यहाँ पे देखें distribution plot this using S N S यानी सीबॉर्न लाइब्रेरी, तो इन that case ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड तो है but the data is too packed in middle, यानी मिडल में अगर देखा जाए तो डेटा बहुत ही पिक्ड है। अब ये सेम प्लॉट आप देख सकते हो यूजिंग क्यू क्यू प्लॉट, ये मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए जो आपका लाइन है पैंतालीस डिग्री पे, उसके साथ जो डेटा है, this black points, this are nothing but data points, data distribution.
यहाँ पे अगर देखा जाए सेंटर में तो बिल्कुल चिपक करके आ रहा है, यानी अटैच है। इसका मतलब है कि ये नॉर्मल है यहाँ पे। बट इसकी अगर आप this portion देखें, यानी left portion and right portion देखें on this forty five degree line, तो ये दूर दूर जा रहा है, यानी लाइन से जो हमारा पैंतालीस डिग्री पे लाइन है, this line this one, इससे दूर है लेफ्ट एंड राइट में। तो इसका मतलब है कि ये सेंटर में पिक पिक्ड है, ठीक है। ये अगर आपका डेटा स्क्यूड हो तो या तो ये राइट स्क्यू हो सकता है लाइक this. अगर मैं यहाँ पे एक प्लॉट करूँ, this is your data, okay, कुछ इस तरह, तो ये राइट स्क्यूड है, ठीक है, राइट स्क्यूड। लेकिन अगर ये सेम डेटा कुछ इस तरह हो लाइक this, तो ये लेफ्ट स्क्यूड है, ठीक है। ये डेटा आपका लेफ्ट स्क्यूड है क्योंकि इसका टेल लेफ्ट साइड पे बहुत ज़्यादा है, this is the tail. और यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पे टेल ज़्यादा है तो ये राइट स्क्यूड है। सो, जब भी आप सीबॉर्न लाइब्रेरी का इस्तेमाल करोगे और इसी तरह किसी भी न्यूमेरिकल फीचर्स का डिस्ट्रीब्यूशन देखते हो तो सिचुएशन कुछ इस तरह हो सकते हैं कि ये आपका नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड भी हो सकता है, ये आपका मिडल में भी पिक्ड हो सकता है, it could be right skewed और लेफ्ट स्क्यूड। अगर ये सेम चीज़ आप देखोगे क्यू क्यू प्लॉट से, then you could see something like this. So यहाँ पे देखो राइट स्क्यूड में यहाँ पे बिल्कुल चिपक करके आ रहा है जो कि अच्छा है, लेकिन जैसे ही यहाँ पे राइट स्क्यू हुआ तो हमारे data points पैंतालीस डिग्री लाइन से ऊपर की तरफ, यानी इन्होंने दूरी अख्तियार की, बिल्कुल क्लोज नहीं है, चिपक करके नहीं आ रहे, ठीक है। Now before moving to coding part, let's understand what is functional function transformer. So function transformer आप तब इस्तेमाल करते हो जैसे कि मैंने बताया कि जब आपका डेटा डिस्ट्रीब्यूटेड ना हो, या तो राइट स्क्यूड हो, लेफ्ट स्क्यूड हो, आ, तो इस केस में आप उस डेटा को नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूटेड बनाते हो ताकि आपका मॉडल अच्छे तरीके से परफॉर्म करे। डिस्ट्रीब्यूशन चेक करने के लिए आप सीबॉर्न लाइब्रेरी के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन प्लॉट का यूज़ कर सकते हो, पेंडास लाइब्रेरी के अंदर आप स्क्यू का इस्तेमाल कर सकते हो, एंड स्टेट्स के अंदर क्यू क्यू प्लॉट का इस्तेमाल कर सकते हो। और ये सारे के सारे चीज़ें मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। We use functional transformer when our data is not normally distributed. It could left skewed or right skewed. यानी जब आपका डेटा कुछ इस तरह हो या आ, ये कुछ इस तरह भी हो सकता है लाइक this one, okay, यानी लेफ्ट स्क्यूड। तो in that case you use function transformer to make it normally distributed. सबसे पहले है आपके पास log transformer. लॉग आपको अच्छे तरीके से पता है, ये हम यूज़ करते हैं, अप्लाई करते हैं लॉगरिथम फंक्शन को किसी भी न्यूमेरिकल फीचर्स पर, ठीक है। ये काम कुछ इस तरह करते हैं कि आप लॉग विद the base, आप कोई भी बेस ले सकते हो लाइक टेन, फिर जो भी आपका इनपुट फीचर्स है लाइक लाइक एक्स, उस पर आप ये इम्प्लीमेंट करते हो। कैसे करते हो ये मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा, ठीक है। अच्छा, क्वेश्चन ये उठता है, ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। मैं इस वीडियो के एंड में जो ट्वेंटी इंटरव्यू क्वेश्चन कराऊंगा वहाँ पे भी ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कंपनी में ये क्वेश्चन क्यों पूछा जाता है। Why we use log transformer? Actually this is the type of function transformer. तो जब आपका data right skewed हो like this data, in that case you use log transformer. उसके बाद दूसरा टाइप है रेसिप्रोकल ट्रांसफार्मर। आप क्या करते हो, जितने भी इनपुट फीचर्स हैं उनका इनवर्स लेते हो, इनवर्स मल्टीप्लिकेशन, ठीक है, यानी वन से उनको डिवाइड करते हो। उसके बाद आपके पास है स्क्वायर ट्रांसफार्मर। अगर आपके पास टू है तो in case of reciprocal transformer तो आप उसको डिवाइड करते हो आपके इनपुट फीचर से, ठीक है, ये भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। स्क्वायर ट्रांसफार्मर बहुत ही सिंपल है, जो भी आपका इनपुट फीचर्स है न्यूमेरिकल उसका आप स्क्वायर लेते हो लाइक this, okay. और इसी तरह आपके पास स्क्वायर रूट ट्रांसफार्मर है, आप स्क्वायर रूट लेते हो इनपुट फीचर्स का किसी भी न्यूमेरिकल कॉलम का। तो मैं एक जनरल ओवरव्यू यहाँ पे देता हूँ, फिर हम प्रैक्टिकल इन चीज़ों को देखेंगे, यानी कोडिंग की तरफ जाएंगे। सो function transformer हम क्यों यूज़ करते हैं? function transformer हम यू, तब यूज़ करते हैं जब हमारा डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ना हो, या तो वो राइट स्क्यूड हो या वो लेफ्ट स्क्यूड हो। तो in that case we use log transformer, either it could be reciprocal transformer, square transformer and square root transformer. Log transformer आप तब यूज़ करते हैं जब आपका डेटा राइट स्क्यूड हो, आप log with the base and input features के साथ ये यूज़ करते हो। रेसिप्रोकल ट्रांसफार्मर आप इनवर्स मल्टीप्लिकेटिव लेते हो एंड स्क्वायर ट्रांसफार्मर आप किसी भी इनपुट फीचर्स का स्क्वायर लेते हो, स्क्वायर रूट स्क्वायर रूट लेते हो, ठीक है। So let's implement the coding part. So मैंने क्या किया है, कुछ कोड मैंने किया है, कुछ मैं मैनुअली करूँगा। मैंने जस्ट नमपाई पंडास लाइब्रेरी यहाँ पे इंपोर्ट किए हैं। This is SciPy library, मैंने साईपाई डॉट स्टेट से को इंपोर्ट किया है एज अ स्टेट्स। आप कोई भी नाम दे सकते हो, आप जस्ट एस टी रखो, बट मैंने स्टेट्स रखा है, ठीक है। उसके बाद matplotlib dot pyplot को इंपोर्ट किया है as a P L T. हमें कुछ विजुअलाइजेशन भी करना है, सीबोन अगेन विजुअलाइजेशन के लिए। अब यहाँ से देखो ये चीज़ें थोड़ी इंटरेस्टिंग हैं। देखना मॉडल सिलेक्शन से हमने train test split and we don't need it, just let me remove it. हमने डेटा को ट्रेनिंग एंड टेस्टिंग सेट में स्प्लिट भी करना है, so we need training train test split. उसके बाद लीनियर मॉडल से मुझे लॉजिस्टिक रिग्रेशन का इस्तेमाल करना, इस डेटा पर मुझे लॉजिस्टिक रिग्रेशन एल्गोरिथम का यूज़ करना है, so I need it. And tree से मैंने डिसीजन क्लासीफायर को भी इंपोर्ट किया है, ठीक है। उसके बाद मैट्रिसेस से एक्यूरेसी, क्योंकि मैंने अपने इन दोनों मॉडल के एक्यूरेसी को भी चेक करना है। प्री प्रोसेसिंग से आपको इंपोर्ट करना है function transformer. I repeat, scikit-learn library के अंदर जो प्री प्रोसेसिंग क्लास है उसे आपको इंपोर्ट करना है function transformer, जिसके अंदर आपको लॉग ट्रांसफार्मर भी मिल जाएगा। We will do all this things, okay. उसके बाद कंपोज से इंपोर्ट कर दो कॉलम ट्रांसफार्मर। अब कॉलम ट्रांसफार्मर हम पढ़ चुके हैं, ये मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। डेटा सेट जो मैं यूज़ करूँगा वो टाइटैनिक डेटा सेट है। आप लोगों को बड़े अच्छे तरीके से आइडिया होगा अगर आपने टाइटैनिक के साथ काम किया है। इसके अंदर बहुत सारे कॉलम्स है, बट मैं इंटरेस्टेड हूँ एज, फेयर एंड सर्वाइव वाले कॉलम में, ठीक है। सो, अगर आप देखो तो survived is our output column, age and fare is our input features. Fare Titanic का फेयर, किसी भी पर्सन ने कितना फेयर दिया था, एज उस पर्सन का एज। अब यहाँ पे इस डेटा में अगर देखें तो we have some null value, okay, in age वाले कॉलम, और एक I think fair में भी है। सो मैंने क्या किया, एज एंड फेयर को उनके मीन से फील किया, यानी जितने भी मिसिंग वैल्यू है एज में, वो जो बाकी फील्ड वैल्यू है एज के अंदर उनका मीन निकाल के और बाकी जो मिसिंग वैल्यू है उनको फील किया, ठीक है। ये चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद normally X and Y, then training, okay. So अब मैं बताता हूँ सबसे पहले without transform, first what we need, first we need to check distribution. So this is my X training set, okay. अब इसके अंदर एज एंड फेयर है। अगर मैं इनकी डिस्ट्रीब्यूशन दिखाऊं, मैं तब तक इन फंक्शन ट्रांसफार्मर्स का इस्तेमाल नहीं कर सकता जब तक मुझे आइडिया ना हो कि मेरा डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं। तो आप क्या करते हो, देखना दो तरीके मैंने बताए थे, या तो आप एस एन एस लाइब्रेरी का इस्तेमाल करें, डिस्ट प्लॉट का यूज़ करो, या आप स्टेट्स का, दोनों में दिखा देता हूँ। सो, सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं पी एल टी के अंदर फिगर जो है वो निकाल के फिग साइज सेट करता हूँ। फिगर फिग साइज मैं यहाँ पे फोर्टीन बाय फोर इंचेस रखता हूँ, ठीक है। उसके बाद S N S dot dist plot आपको मिल जाएगा, यानी डिस्ट्रीब्यूशन प्लॉट जो एक्चुअली पी डी एफ है अगर आपने स्टैटिस्टिक पढ़ा है। उसके अंदर मैं एक्स ट्रेन का जो एज वाला कॉलम है वो देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैं पी एल टी के अंदर जाकर टाइटल भी मेंशन कर सकता हूँ, लाइक this. और टाइटल मैं देता हूँ एज का पी डी एफ। उसके बाद P L T dot show, ये आपको एक एरर देगा बट हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। The error is कि पेंडास लाइब्रेरी मेरी अपडेट नहीं है, उसका एरर है, but okay, no such keys mod dot use in, okay. So just let me, it should give distribution plot, why it's not working?
मैं क्या करता हूँ अभी के लिए मैं आपको जो एस एन एस लाइब्रेरी है, सॉरी स्टेट्स लाइब्रेरी है, उसका दिखा देता हूँ। तो हमने स्टेट्स इंपोर्ट किया था एज अ स्टेट्स, उसके अंदर आपको मिल जाएगा प्रोबेबिलिटी प्लाट, मैंने बताया था actually this is Q Q plot. ये आपसे तीन चीज़ें लेते हैं। सबसे पहले वो कौन सा कॉलम है जिसकी आप डिस्ट्रीब्यूशन चेक करना चाहते हो, that is as. उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन क्या रखते हो, तो आपको एक पैरामीटर पास करना पड़ता है डिस्ट, इसके अंदर आपको बताना पड़ता है नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, मैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन जिसे आप गाशियन डिस्ट्रीब्यूशन भी कहते हो। उसके बाद आपको प्लाट बताना पड़ता है और वो है मेरा पी एल टी, ठीक है। अगेन आप यहाँ पे भी टाइटल दे सकते हो, so title will be Q Q plot. मैं सब कुछ बताऊंगा, ठीक है। First let me type here, I will show you. ये ले, ये है आपका आ, वैसे नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। अगर आप देखा जाए, मैंने बताया था यहाँ पे कि अगर आपके data points पैंतालीस डिग्री लाइन से बिल्कुल चिपक करके आ रही, यानी बिल्कुल क्लोज होके जा रही, तो इसका मतलब है कि इस इसके अंदर जितना भी डेटा है वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, and this will be like this. ये चीज़ मैं डिस्ट्रीब्यूशन प्लॉट से दिखाना चाहता हूँ, बट ये पंडास का मसला है, so you will see. Okay, so अगर देखिए यहाँ पे बिल्कुल चिपक करके आ रहे हैं और यहाँ पे कुछ जगहों पे मिसिंग पॉइंट है, लाइक not normally है बट स्टिल क्वाइट गुड, ये ठीक है, ठीक है। अब मैं इसी को कॉपी करके फेयर वाले के लिए भी करता हूँ, ठीक है। सो मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करके instead of age I use fair like this. So नीचे नीचे जो होगा this is fair वाला। अब ये अगर देखा जाए तो ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, जस्ट यहाँ पे चिपक करके आ रहा है, बाकी यहाँ पे भी बिल्कुल क्लोज नहीं है, यहाँ पे भी क्लोज नहीं है, यहाँ पे भी क्लोज नहीं है। So this is again not normally distributed. अब ये सेम चीज़ आप आ, अगर चाहो तो डिस्ट्रीब्यूशन प्लॉट यूज़ कर सकते हो, ठीक है। आप डिस्ट्रीब्यूशन प्लॉट यूज़ कर लेना। I don't know कि मेरे केस में ये पंडास की इशू है वर्जन का, that's why dist plot यहाँ पे काम नहीं कर रहा। सो, मैं क्या करता हूँ, आ, ये मुझे आइडिया लग गया कि मेरा डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। So before using function transformer मैं आप लोगों को दिखाता हूँ अपने दोनों मॉडल्स, जो लॉजिस्टिक रिग्रेशन था, डिसीजन ट्री था, उन दोनों का रिजल्ट। तो मैंने क्या किया, लॉजिस्टिक रिग्रेशन का ऑब्जेक्ट बनाया क्लासिफायर, डिसीजन ट्री का भी ऑब्जेक्ट बनाया क्लासिफायर टू। उसके बाद जो क्लासिफायर वन है यानी लॉजिस्टिक रिग्रेशन, उसके अंदर फिट किया X train Y train X train Y train again for classifier two, and उसके बाद मैंने जस्ट प्रेडिक्शन मारा।
Logistic regression dot predict, actually classifier आप कह सकते हो, जो मेरे पास पड़ा है ट्वेंटी परसेंट डेटा इनपुट का वो मैंने दिया, और उसके बाद मैंने एक्यूरेसी जो इंपोर्ट किया था जस्ट प्रिंट किया। और ये आपसे दो चीज़ें मांगता है, वाई टेस्ट वाई प्रेड, जो आपने बचा के रखा है और जो मॉडल ने प्रेडिक्ट किया है लॉजिस्टिक रिग्रेशन का, and the same thing goes with decision tree, ठीक है। सो जिससे मैंने इसको रन किया तो मेरे पास जो लॉजिस्टिक रिग्रेशन का रिजल्ट है वो है सिक्सटी, और जो डिसीजन ट्री की एक्यूरेसी है या रिजल्ट है वो है फिफ्टी थ्री, ठीक है। अब देखना यहाँ पे डिसीजन ट्री don't need, ये एक ऐसा एल्गोरिथम है machine learning के अंदर, कुछ ऐसे एल्गोरिथम हैं जिनको feature engineering की ज़रूरत नहीं पड़ती, मिसिंग वैल्यू फिल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, डेटा को नॉर्मल बनाना भी उनको ज़रूरत नहीं पड़ते पड़ती। सो डिसीजन ट्री एक ऐसा एल्गोरिथम है जिस जिनको इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती, बट स्टिल मैंने किया ताकि आप लोगों को एक आइडिया लग जाए। बट जो रिग्रेशन वाले हैं, लीनियर रिग्रेशन वाले, लाइक लीनियर रिग्रेशन और लॉजिस्टिक रिग्रेशन, उनके लिए feature engineering यानी डेटा को नॉर्मल करना बहुत ज़रूरी होता है। कुछ और एल्गोरिथम्स भी हैं। सो, अब मैं दिखा देता हूँ कि अभी के लिए जस्ट इस रिजल्ट को रट लो, we have sixty and fifty three. अब अगर मैं अपने डेटा को नॉर्मल बनाऊं तब क्या होगा। सो, मैंने क्या किया, जो हमने function transformer इंपोर्ट किया था function transformer preprocessing से, उसका एक ऑब्जेक्ट बनाया ट्रांसफार्मर के नाम से। जब आप function transformer बनाते हो तो उसके अंदर आप एक पैरामीटर देते हो फंक्शन। अब सबसे पहले मैं काम कर रहा हूँ on this one log transformer पे, ठीक है। सो लॉग ट्रांसफार्मर क्या करता है, जो भी एज एंड फेयर वाला कॉलम है उसके अंदर जो छोटे वैल्यू होंगे उनको वो एक्सपेंड करेगा यानी बड़ा करेगा, जो बड़े वैल्यू होंगे उनको वो स्मॉल करेगा, छोटा करेगा, ठीक है। और इस केस में अगर आप देखो तो मैंने क्या किया है, नमपाई लाइब्रेरी के अंदर जाके अगर आप यहाँ पे लॉग टाइप करके शिफ्ट टैब करें then you would see a lot of logarithm. लेकिन मैंने कौन सा लॉगरिथम यूज़ किया, लॉगरिथम विद अ बेस वन, ठीक है। आप टेन वाला भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। So I just use this one. ये एक्चुअली हम फर्स्ट ट्रांसफार्मर यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद मैंने ट्रांसफार्मर के अंदर फिर ट्रांसफॉर्म किया अपना इनपुट एक्स ट्रेन और सेम एक्स टेस्ट। अब मेरे पास दो नए वेरिएबल है, एक्स ट्रेन ट्रांसफॉर्म अगर मैं दिखाऊँ, सो अब अगर मैं एक्स ट्रेन ट्रांसफॉर्म दिखाऊँ, this is the result, okay. So अब ये वैल्यू देखो, आ, ये बिल्कुल एक रेंज में है, सही है। सो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है।
सो, अगर मैं यहाँ पे आपको सेम राइट here जो एक्स ट्रेन था बिफोर ट्रांसफॉर्मेशन वो दिखाऊं like this, so you would see के just let me show you. अब यहाँ पे देखो एज वाले वैल्यू एंड फेयर वाले वैल्यू, कभी एज में बहुत सारे बड़े वैल्यू हैं, छोटे वैल्यू हैं एंड फेयर में भी। लेकिन यहाँ पे देखो जब हमने लॉगरिथम का यूज़ किया यानी लॉग ट्रांसफार्मर का यूज़ किया तो उसने वैल्यू के एक स्पेसिफिक रेंज में ले आया, ठीक है। सो अब देखना, अब ट्रांसफॉर्म करने के बाद मैंने वो सेम जो मेरे दो एल्गोरिदम थे C L F and C L F two यानी लॉजिस्टिक एंड डिसीजन ट्री, बस मैंने क्या किया एक्सट्रेन के बजाय X train transformed and X train transformed, और ये सेम ये चीज़ मैंने यहाँ पे किया एक्स टेस्ट ट्रांसफॉर्म्ड, क्योंकि अब मेरा डेटा ट्रांसफॉर्म्ड हो चुका है यूजिंग function transformer. सो जैसे मैं इसको रन करूँगा, रन करने के बाद you would see के रिजल्ट में चेंज आया, यहाँ पे सिक्सटी वन, यहाँ पे फिफ्टी फाइव, ठीक है। मॉडल के परफॉर्मेंस में बहुत बढ़िया चेंज आ गया। सो, अगर यहाँ पे देखो तो लॉजिस्टिक रिग्रेशन के केस में सिक्सटी था, लेकिन using function transformer logistic regression ने इम्प्रूव किया, ये सिक्सटी वन हो गया। यहाँ पे फिफ्टी थ्री है। वैसे डिसीजन ट्री को इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती, बट स्टिल अगर आप यूज़ करते हो तो रिजल्ट देखो इसने भी इम्प्रूव कर लिया, ठीक है। अब मैं अगेन वो जो मैंने प्लॉटिंग वाला कोड किया था वो कोड मैंने यहाँ पे अगेन किया है, लेकिन इस बार मैंने P L T dot figure fig size वही सेम रखा। मैंने सब प्लॉट का यूज़ किया है क्योंकि मैं अगल बगल में दोनों प्लॉट दिखाना चाहता हूँ। स्टेट्स के अंदर जाके प्रोबेबिलिटी प्लॉट, वही एक्सटेंड के अंदर age distribution, normal plot, P L T और टाइटल डिस्प्ले किया। लेकिन इस बार मैंने क्या किया कि एक्सट्रेन का यूज़ किया बिफोर एज बिफोर लॉग, यानी function transformer से पहले। ये पहले वाला एज कॉलम है without normal distribute distribution, without using function transformer. ये जो कोड है वही सेम कोड है, लेकिन इस बार एक्सट्रेन के बजाय मैंने एक्सट्रेन ट्रांसफॉर्म का यूज़ किया। तो रिजल्ट देखो, यहाँ पे इसने ख़राब किया। सो समटाइम होता क्या है कि ये रिजल्ट को ख़राब भी करता है। अगर आप देखो तो यहाँ पे आपका नॉर्मल नहीं था, लेकिन इसने यहाँ पे नॉर्मल बना लिया, लेकिन एक्चुअली इसने रिजल्ट को ख़राब किया, ठीक है। जो एज था उसको कुछ ख़ास चेंजेस नहीं किए, कुछ ख़ास इम्प्रूवमेंट नहीं है, but still you can go through. और ये सेम काम मैंने फेयर वाले कॉलम में किया। हाँ, अगर फेयर को देखा जाए तो फेयर यहाँ पे बिल्कुल राइट स्क्यूड है, ठीक है, राइट स्क्यूड। अगर आप यहाँ पे देखो तो राइट स्क्यूड के केस में मैंने बताया था कि लेफ्ट एंड राइट साइड पे आपके जो डेटा पॉइंट्स होगी वो जो पैंतालीस डिग्री लाइंस हैं उनसे उनके क्लोज नहीं होंगे, उनके उनके साथ क्लोज नहीं होंगे, उनसे दूर होंगे, बट सेंटर में क्लोज हो सकता है। सो, अगर आप यहाँ पे देखो तो ये बिल्कुल राइट स्क्यूड था, लेकिन अब इसने कुछ हद तक इसको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड कर लिया, ठीक है। अब हम देखेंगे, ये तो था लॉग ट्रांसफार्मर। अब हम देखेंगे जो हमारे पास आ, रेसिप्रोकल ट्रांसफार्मर था, स्क्वायर रूट स्क्वायर ट्रांसफार्मर था एंड स्क्वायर रूट ट्रांसफार्मर था, कि उनसे हमारे मॉडल के परफॉर्मेंस पे क्या रिजल्ट आता है। तो उसके लिए हमने एक फंक्शन बनाया है, कस्टम फंक्शन है अप्लाई ट्रांसफॉर्म। इसके पास कोई एक ट्रांसफॉर्म आएगा, ठीक है, कोई एक वैल्यू आएगा। अगेन वही सेम प्रोसेस वाई एंड जो हमने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया था, लेकिन इस बार मैंने क्या किया, कॉलम ट्रांसफार्मर का यूज़ किया, ठीक है। कॉलम ट्रांसफार्मर अगर आपने ट्वेंटी टू वीडियो देखा है तो वहाँ पे मैंने बड़े डिटेल के साथ बताया है। इसके अंदर आप लिस्ट देते हो, लिस्ट के अंदर आप टप्पल देते हो, टप्पल के अंदर आप तीन चीज़ें देते हो, उस ट्रांसफार्मर का नेम, उस ट्रांसफार्मर को जो आप यूज़ करते हो, इन आर केस we है function transformer, और उसके अंदर जो जो भी ट्रांसफार्मर है वो हमारे फंक्शन से आएगा, और तीसरे नंबर पर आप किस कॉलम को ट्रांसफॉर्म करते हो, ठीक है। और दूसरा आर्ग्यूमेंट आप पास करते हो रिमाइंडर कि मैंने फेयर के साथ छेड़खानी करनी है, बाकी को कुछ ना कहना, ठीक है। और उसके बाद वही सेम कोड है, लॉजिस्टिक रिग्रेशन है, एक्यूरेसी, यहाँ पे मैंने क्रॉस वेल का यूज़ किया है। सो मैं क्या करता हूँ, इसको हटा देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है, या कर ही लेते हैं, ठीक है। So just let me show you, not right here, कहाँ चला गया, this is the function, बाकी कोड सेम है। अगेन मैंने दोनों को प्लॉट किया है, ठीक है। सो, इस फंक्शन को यहाँ पे मैंने कॉल किया है। अब मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाता हूँ स्क्वायर। सो फंक्शन कॉल करते वक्त मैं लेमडा का यूज़ करूँगा, ठीक है। सो एक्स का स्क्वायर, यानी ये मेरा इनपुट फीचर्स है और मैं इसका स्क्वायर ले रहा हूँ। So result is sixty five. Logistic regression ने काफ़ी इंप्रूव किया, ठीक है। इस बार मैंने डिसीजन ट्री का यूज़ नहीं किया है, और अगर आप देखो तो कुछ हद तक इसने डेटे को भी नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड कर लिया, ठीक है। सो अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगा रेसिप्रोकल। सो रेसिप्रोकल के केस में सिक्सटी फोर है। ओके, आप स्क्वायर रूट का, just let me give me second, आप स्क्वायर रूट का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है, like this. Oops, square root मुझे कुछ इस तरह N P dot square root, और इसके अंदर आप अपना एक्स पेश करो, पास करो। सो इस केस में भी सिक्सटी फोर है। अगर आप चाहो तो आप अपना कस्टम ट्रांसफार्मर भी बना सकते हो। अब देखना मैं कैसा जुगाड़ लगाऊंगा। आ, मैं कहता हूं कि this x, मैं इसके साथ कोई सबसे छोटा छोटा वैल्यू जोड़ूंगा। तो let's say zero point zero zero, oops, Zero point zero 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 one, छोटा छोटा वैल्यू। तो इससे भी कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं हुआ, but still it's quite good sixty four. तो ये थी आपके ट्रांसफार्मर। आप कोई अपना कस्टम ट्रांसफार्मर भी बना सकते हो। आप अगर चाहो तो आप लॉजिक लगा के थोड़ा बहुत कोडिंग करके आप अपना कस्टम ट्रांसफार्मर भी बना सकते हो। लेकिन नॉर्मली हम क्या करते हैं, we just use this log transformer and sometime we use reciprocal और स्क्वायर ट्रांसफार्मर, ठीक है। हम कस्टम ट्रांसफार्मर का यूज़ नहीं करते। सो ओवरऑल इस वीडियो का गोल ये था कि आप अगर आपके पास डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, आप function transformer का यूज़ करके उसको किस तरह नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा बना सकते हो using log transformer and reciprocal square transformer, square root transformer. ये सारा का सारा कोड मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में शेयर कर दूंगा। आप लोग मेरे गिटहब के अकाउंट में जाके इस कोड को यूज़ कर लेना। सो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करो, लेकिन जाना मत, हमने ट्वेंटी इंटरव्यू क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने हैं। और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करो। Now let's talk about twenty interview questions. Okay, so मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है ये, ये बहुत ज़रूरी है। So what is the purpose of feature engineering? बहुत ही सिंपल है। हाँ, फीचर feature engineering एक ऐसा प्रोसेस है जो अगर आपके पास रॉ डेटा है तो उसको ट्रांसफॉर्म करता है मीनिंगफुल फीचर्स में। बहुत सारे सिचुएशन हो सकते हैं ताकि आपका मॉडल अच्छे तरीके से परफॉर्म करे। लॉग ट्रांसफार्मर क्या होता है? Log transformer feature transformation technique है जो लॉगरिथम फंक्शन का इस्तेमाल करके न्यूमेरिकल फीचर्स को नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड बनाता है, स्केल करता है, बड़े वैल्यू को छोटे बनाता है उस न्यूमेरिकल फीचर्स के अंदर, एंड छोटे वैल्यू को एक्सपेंड करता है। When would you use log transformer? जब जब डेटा राइट स्क्यूड हो। सिंपल सा फंडा है, जब डेटा राइट स्क्यूड हो, ठीक है। What are the benefits of using log transformer? Normalize करता है स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन को, कंप्रेस करता है रेंज ऑफ लार्ज वैल्यूज को और बढ़ाता है uh, छोटे वैल्यू को। What is the reciprocal transformer? ये भी अगेन feature transformation टेक्निक है जो अप्लाई करता है रेसिप्रोकल फंक्शन किसी भी न्यूमेरिकल फीचर्स पर by taking inverse of each value, या जिसको आप इनवर्स मल्टीप्लिकेटिव भी कहते हो। नेक्स्ट uh, क्वेश्चन वो पूछ सकते हैं, what when would you use reciprocal transformer? ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। रेसिप्रोकल ट्रांसफार्मर को आप तब यूज करते हो, अगेन ये भी सेम है, जब डेटा स्क्यूड हो, ठीक है। लेकिन एक और चीज आता है, जब आपने अगर आपके डेटा के अंदर जो वेरिएंस है उनको स्टेबलाइज करना हो या जो डेटा है वो नॉन लीनियर है, it could be like जो रिलेशनशिप है वैल्यू का एक दूसरे के साथ वो नॉन लीनियर है, तो in that case you use reciprocal transformer. What is the square transformer? Square transformer again transformation technique है जो स्क्वायर लेते हैं हर वैल्यू का न्यूमेरिकल फीचर्स के अंदर।
उसके बाद कुछ और क्वेश्चन है आपके पास, जैसे कि when would you use square trans, ये तो हमने कर लिया। What is the square root transformer? Square root transformer again feature transformation technique है जो कैलकुलेट करता है square root of each value in numerical feature. When would we when would you use square root transformer? Square root transformer आप तब यूज करते हैं कि एक पॉइंट तो ये हमेशा रह, रहता है तमाम ट्रांसफार्मर के साथ जब डेटा स्क्यूड हो, स्टेबलाइज वेरिएंस, लेकिन इंटरप्रेटेबिलिटी इन सर्टन सिनेरियोज, ठीक है। उसके बाद लॉग ट्रांसफार्मर, क्या अगर वो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि how does log transformer handle negative values, तो ये आप लोग याद रखना कि लॉग ट्रांसफार्मर कभी भी नेगेटिव वैल्यू को हैंडल नहीं कर सकता, ठीक है, ये कभी भी नेगेटिव वैल्यू को हैंडल नहीं कर सकता। कुछ टेक्निक्स है वो आप यूज़ कर सकते हो। Can reciprocal transformer handle negative values? हाँ, रेसिप्रोकल ट्रांसफार्मर नेगेटिव वैल्यू को ट्रांसफॉर्म कर सकता है, सॉरी हैंडल कर सकता है। Are there any limitation or consideration when using square transformer? ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो square transformer can simplify differences between small and large values which may impact the modeling process. Outliers can also have a significant uh, influence on the square values. So जब आप स्क्वायर ट्रांसफार्मर का यूज़ करते हो तो एक लिमिटेशन या कंसिडरेशन ये है कि वहाँ पे जो आउटलायर्स होते हैं उनका इफेक्ट हो सकता है, because जो स्क्वायर ट्रांसफार्मर है वो डिफरेंस निकालता है स्मॉल एंड लार्ज वैल्यूज के बीच में। What are the potential drawbacks of using square root transformer? So ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। So square root transformer can distort the original distribution, जो डेटा की ओरिजिनल डिस्ट्रीब्यूशन है उसको ख़राब कर सकता है, ठीक है। How do these transformation affect feature distribution? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, ज़ाहिर सी बात है ये तमाम के तमाम ट्रांसफॉर्मेशन हम यूज़ करते हैं जब हमारा डेटा स्क्यूड हो यानी डिस्ट्रीब्यूटेड ना हो normally. Can this transformation be applied to categorical feature? ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कभी भी आप इन ट्रांसफॉर्मेशन को यूज़ नहीं कर सकते अगर आपके डेटा के अंदर कोई कॉलम कैटेगोरिकल है, यस नो, जैसे कि जो जेंडर होते हैं मेल फीमेल, सो जितने भी कैटेगोरिकल कॉलम्स हैं उन पर आप कभी भी इन ट्रांसफॉर्मेशन को यूज़ नहीं कर सकते। How do you decide which transformation to use for a specific features? ये थोड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है क्योंकि आपके पास जो डेटा होगा हो सकता है वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ना हो, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि आप उस पर डायरेक्टली लॉग ट्रांसफार्मर या square transformer, square root transformer किसी का भी इस्तेमाल करो। आपको देखना होगा, यह डिपेंड करता है आपके प्रॉब्लम डोमेन पे, ठीक है। आप लोग के साथ मैं ये शेयर कर लूँगा, ये आप लोग पढ़ लेना। Can you apply multiple transformation to the same feature?
हाँ, ये भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो आप एक साथ इन तमाम ट्रांसफॉर्मेशन को किसी भी फीचर्स पर इम्प्लीमेंट कर सकते हो। Should this transformation be applied before or after splitting the data into training and test sets? Exactly. जब आप डेटा को स्प्लिट करते हो ट्रेनिंग एंड टेस्टिंग सेट्स में, तो आप ट्रेनिंग सेट के लिए भी इन ट्रांसफॉर्मेशन को अप्लाई करते हो यूजिंग फिट ट्रांसफॉर्म मेथड, और टेस्टिंग सेट के लिए भी करते हो तो आप सेपरेटली करते हो, एक साथ नहीं कर सकते। लास्ट क्वेश्चन जो है वो ये है, how do you assess the effectiveness of this transformation? ये interesting question. So the effectiveness of feature transformation can be uh, evaluated by comparing the performance of machine learning model with and without. जैसे कि मैंने without using transformation पहले दिखाया, और जब हमने transformation apply किया तो उसके बाद दोनों logistic and decision जो जो भी machine learning के मॉडल आप यूज़ करते हो वो आप कर सकते हो। सो मैंने दोनों का दिखाया, पहले घट कम था परफॉर्मेंस, लेकिन बाद में वो इम्प्रूव कर गया। सो इसी तरह आप इम्प्रूवमेंट या इफेक्टिवनेस असेस कर सकते हो इन ट्रांसफॉर्मेशन का। So yeah, that was the video.